आज इस वीडियो में अमलोग PharmaSetical Inorganic Chemistry के चैप्तर वान, Acid-Base Buffer के बारे में जानेंगे Acid-Base Buffer के बारे में जानेंगे तो सबसे पहले Acid के बारे में जानेंगे Acid-Defenition and Acid is a Molecular Ion capable of donating a proton or alternatively capable of forming a covalent bond with an electron pair एसीड वैसा मोलिकुल और आयान होता है जो अपने तरब से प्रोटोन को डोनेट करता है और कोविलेंट बॉन्ड फर्म करता है उसका आधम बात करें एक्जामपल के तौर पे तो एक्जामपल में HCL लेंगे एक नोट याद गारे तो फर्स्ट काट्रोगरी अफ एसीड आर दब प्रोटोन डोनर और बॉन्स्टोड लोडी एसीड च्रेक्टरेस्टिक्स आफ एसीड जानेंगे तो एसीड सावर इंटेस्ट होता है इट टर्स बुलू रिटमस रेड पी एच लोवर दें सेवें होता ह है जितना कम पीच होगा उतना मतलब स्ट्रॉंग एसीड रहेगा और जितना मतलब पीच ज्यादा मतलब एक से उपर जाएगा तो एक से उपर जाएगा तो एक से उपर जाएगा तो एसीड मतलब कम वीक एसीड के तोर पर कलाएगा और सेवन से नीचे के तरफ प्रिंट अच्छ होता है, बिटरीन टेस्ट होता है, pH लिए धायर दन 7 होता है, 7 और 14 के रेंज में रहता है, इसका ये इड्येल्स, हाइड्रोकसाइल, आइवन, और डिलूशन इड्वाटर, अब बात करें बाफर के बारे में, जो मेन टॉपिक हमारा है, बाफर, बाफर इ एक तरह का वैसा सॉलूशन होता है, जो pH को रेसिस्ट करता है, चेंज होने से, उसमें अगर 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 बेसिक कंपोडेंट अड्र लिमिट डाला जाये, तो वो बाफर वैसा सॉलूशन है, जहां pH चेंज ना होगा, इट इस एबल तो नुट्रिलाइज ए स्मॉल नुट्रालाइज करता है और सॉलूशन के पीछ को रेसिस्टेबली इस्टेबल बनाता है, बॉफर दार सॉलूशन, बाफर अधर सॉलूशन आप वीक एसीड अधियर साल, और वीक बेस अधियर साल, गथे सोलूशन अपर थे डिएज़ आप बहार अटल्यमिट और साल, the pH of buffer is not affected by dilution of water यह तब जो solution buffer solution रहेगा उसमें हम आगर उसको dilute करें water से फिर भी pH हमारा buffer का change नहीं होगा इसका बात करें acidic buffer, acidic buffer में हमारा weak acid होता है और उसका salt of weak acid होता है basic buffer के बारे में जानेंगे तो weak base होता है और salt of weak base होता है है , अब आगे हमको theory of acid and base के बारे में पड़्ना है theory of acid and base में अलहेणous theory के बारे में जानेंगे हम 1887 में दिया गया था वोसका born state lorry theory के बारे में जो 1923 में दिया गया था अब का ले GC das इस बेस just theory के बारे में जानेंगे जो यह भी 1923 in the same year اصम और जिसमें लॉरी थिया गया था उसीमें दीया गया था अगर आपको यह विडियो पसंद आये तो आप इस विडियो को like करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इस विडियो को शेयर करें वीडियो यहां पर खत्म होती है अगले वीडियो में हम लोग अरहेनस थियोरी बॉंस्टे लॉरी थियोरी और लिविस एसीड बेस थियोरी के बारे में जानेंगे उसके बाद हेंडर्सन इक्वेशन आएगी उसके बाद सटेन कंपाउंड्स जो हमको लिवस पढ़ना है उसके बारे में जानेंगे चलिए वीडियो यहां के खत्म होती है